नमस्कार दोस्तों, Rekha Das ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ फिर से छोटे-छोटे कुछ टिप्स की वीडियो शेयर करूँगी। आशा करती हूँ आज की वीडियो आप सभी को पसंद आएंगे। तो वीडियो देखिए, अच्छा लगे तो लाइक कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा पहला टिप्स है वो है आम को लेके। कई बार होते हैं हम मार्केट से आम लेके आते हैं और दो तीन दिन बाद ही आम हमारा सॉफ्ट पड़ने लग जाते हैं, जो हमें खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और बच्चे तो बिल्कुल भी हाथ भी नहीं लगाते। तब आपको ये करना है, जो भी आपको आम लगे कि सॉफ्ट हो गया है, थोड़ा सा दब रहा है, उस आम को आप अपने तरीके से काट लीजिएगा। छोटे-छोटे पीस कीजिए, चाहे बड़े पीस कीजिए। जैसे ये आम हमारा कल ही लेके आया था और इसमें से दो आम बिल्कुल ऐसे सॉफ्ट निकल गया। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये आम सॉफ्ट है। इसे मैंने काट लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच चीनी। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम फ्रीजर में रख देंगे। जब कभी आपको मैंगो शेक बनाना हो या मैंगो आइसक्रीम, आप इसे निकाल के बना सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर दिया है, बंद करके आप फ्रीजर में रख दीजिए और जब कभी कुछ आपको बनाना हो इसे बाहर निकालिए और बना लीजिए। तो कैसा लगा ये टिप्स आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला जो हमारा टिप्स है वो है चाकू को धार देना। कई बार होते हैं हमारे चाकू में धार कम हो जाते हैं, सब्जी बिल्कुल भी नहीं करते, तब आप कुछ ही सेकंडों में घर पे ही चाकू को धार कैसे कर सकते हैं वही मैं बताऊंगी। तो चाय का कप हमारे घर में सभी के होते हैं, तो चाय के कप के ये जो पीछे का साइड है, इस साइड से आपको बस इस तरीके से चार से पाँच बार ऐसे कर लेना है, दोनों तरफ से, एक तरफ चार से पाँच बार और दूसरी तरफ भी हम इस तरीके से इसे धार दे देंगे। और आप देखेंगे ये बिल्कुल जैसे आप नए मार्केट से लाते हैं ना, ठीक वैसे ही आपका चाकू में धार हो गया है। अगर आपके चाकू में बिल्कुल भी धार ना हो तो आप छः से सात बार कर सकते हैं, नहीं तो थोड़ा सा अगर हो तो आप चार से पाँच बार कर सकते हैं। मैं आपको टमाटर काट के दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल रखते ही ये चाकू और कितने पतले स्लाइस आप कर सकते हैं। जैसे होता है ना धार नहीं होता है तो बिल्कुल ये टमाटर पिचक जाते हैं। देखिए तो फ्रेंड्स, ये चाकू धार करने वाला टिप्स आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला जो हमारा टिप्स है वो है, कई बार होते हैं रात को हम बादाम को भिगोना भूल जाते हैं, तब आपको ये करना है, हल्का गुनगुना गर्म पानी कर लेना है, साफ पानी है पीने का, इसमें आपको बादाम डाल देना है। पाँच से सात मिनट में ये बादाम अच्छे से फूल जाएगा और इसका स्किन उतारने में आपको आसानी होगी।
तो आज के बाद अगर कभी आप बादाम रात को भिगोना भूल जाते हो तो ये जो टिप मैंने शेयर किया है इसे आप एक बार फॉलो करके देखिएगा, आशा करती हूँ पसंद आएंगे। तो कैसा लगा ये नुस्खा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला जो हमारा टिप्स है वो है खरबूजे को लेके। मार्केट से हम दो तीन खरबूजे अगर इकट्ठा लाते हैं, दूसरे दिन ही खरबूजे हमारा ऐसे सॉफ्ट हो जाते हैं, आप देख सकते हैं। और ऐसे खरबूजे खाना घर में कोई भी पसंद नहीं करता है, ना बच्चे ना बड़े। तो ऐसे में आपको ये करना है, खरबूजे को छील लीजिए, जैसे भी आप छीलते हो काटते हो वैसे हम पीसेस कर लेंगे। पहले खरबूजे को खरबूजे को मैंने काट लिया है, देखिए। अब हम यहाँ पे डालेंगे दो से तीन चम्मच चीनी। खरबूजे के मिठास के ऊपर है कि कितना मीठा है, उसके ऊपर आप यहाँ पे चीनी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम फ्रिज में रखेंगे दो घंटे के लिए, जब तक ये अच्छे से ठंडा ना हो जाए। उसके बाद आप सर्व कीजिएगा। बड़ों के साथ बच्चों को भी बहुत ही अच्छा लगेगा। तो खरबूजे हमारा अभी बाहर था, इसे हम रख देंगे फ्रिज में और इसे पूरी तरीके से ठंडा हो जाने के बाद ही सर्व करेंगे। तो कैसा लगा ये टिप्स नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला जो हमारा टिप्स है वो है प्याज छिलते टाइम हम सभी के आंखों से आंसू निकल जाते हैं। आज जो मैं टिप्स आपको शेयर कर रही हूँ, ऐसा करने से आपको प्याज काटते टाइम बिल्कुल भी आंखों से पानी नहीं आएगा। तो बस आपको करना है, आप प्याज जब काटें उससे पाँच से सात मिनट पहले फ्रिज में आप प्याज को रख दें और पाँच मिनट बाद आप अगर प्याज को निकाल के काटेंगे तो आपके आंखों से बिल्कुल भी आंसू नहीं आएगा। और दूसरा तरीका एक मैं आपको बताती हूँ, प्याज को पहले हम छील लेंगे, दो टुकड़ा कर लेंगे और यहाँ पे ले लेंगे एक बाउल में ठंडा पानी। बस पानी में हमें प्याज को पाँच मिनट के लिए डिप करके रखना है। पाँच मिनट बाद जब आप प्याज काटेंगे तो आपके आंखों से बिल्कुल भी आंसू नहीं आएगा। तो फ्रिज में रखिए चाहे ठंडे पानी में, दोनों टिप्स आप एक बार फॉलो करके ज़रूर देखिएगा। उम्मीद है आप सभी को पसंद आएंगे। तो ये टिप्स आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला जो टिप्स है वो है लौकी को लेके। कई बार होते हैं पूरा लौकी हम यूज़ नहीं करते, आधा यूज़ करते हैं और आधा हम इस तरीके से फ्रिज में रख देते हैं और ये ऊपर का हिस्सा बिल्कुल काला पड़ जाते हैं और देखने में भी अच्छा नहीं लगता और जल्दी लौकी हमारा ख़राब भी हो जाते हैं। तब आपको ये करना है, लौकी हमारा एक हफ्ते तक ख़राब नहीं होगा, उसके लिए आपको करना है एक फॉइल पेपर लेना है और इस तरीके से इसे कवर कर देना है। देखिए, देखिए अच्छे से इस तरीके से हम बंद कर देंगे और इसे आप फ्रिज में रखिए, ऊपर से ना काला पड़ेगा ना लौकी आपका ख़राब होगा। तो ये टिप्स आप एक बार फॉलो करके देखिएगा, उम्मीद है पसंद आएंगे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यही ख़त्म करती हूँ। आज का कौन सा टिप्स आपको ज़्यादा अच्छा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कौन सा इनमें से आप फॉलो करना चाहते हैं वो भी आप मुझे बता सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में। और आज का वीडियो अगर हेल्पफुल रहा आपके लिए तो अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। तो नए वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और चेहरे पे हमेशा स्माइल रखिएगा।